आदे रादे केसे हो आप सभी उमीद करूगी दोस्तों आप अपने घर पे खूब बढ़िया होंगी अभी ना सुबा के 8 बज रहें तो अपने लिए चाय बना रहे थी चाय बनाते बनाते सोच रही हूं क्यों ना कुछ बढ़िया सा नाशता भी बनाऊ और यूटूब फेम चाय को मीठी कल लेती हूं तो एक बड़ा वाला कप है थोड़ी चाय जलेगी मतलब दूद जलेगा तो कम हो जाएगा तो एक चोटी चमच इसके अंदर हम चाय पत्ती डाल दे रहें और अच्छे से इसमें खदकने देंगे इसको क्योंकि मैं दूद वाली चाय बनाती हू तुम अपने हिसाब से बता रहे हूं आपके लिए बस यह कहना चाहती हूं तो यहां पर चाय में जब तक उबाल आ रहें खदक रहे हैं हम क्या कर रहे हैं आदा कटूरी दही ले रहें दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं ले रहें ताजा दही है और इना खट्टा दही न नजर नहीं आने ची इस तरीके से फेटें थोड़ा से चलाओगे काफी अच्छी से फिट जाएगा दोस्तों आज मैं आप सभी के साथ मोर्निंग का जो अपना चाय वाला नास्ते का व्लोग होता है ना कुकिंग व्लोग वो शेयर कर रहे हूं और मैं उमीद करूंगे आप नमक भी डाल दें और अच्छे से मिक्स कर दें अच्छा कुटी लाल मिर्च की जागे पिसी लाल मिर्च के पाउडर भी डाल सकते हो तो अब हम क्या करेंगे चाय को दूसरी साइड रख देंगे और चाय में अच्छे से उबाल आ गई अभी बगोनी गरम-गरम मुझ आप मत जला लेना और चाय पहले दूसरी साइड रख देना मुझी ना इस वाले चूली में काम करने में काफी आसानी होती वीडियो शूट करने में वह कोने का पड़ जाता है उधर दिवाल आ जाती इसलिए अब मेंने क्या किया दोस्तों गे सुनकर के तटका पेंड रख जाए तो गेस बंद कर दें और एंड में कड़ी पता जरूर डाले इससे बहुत अच्छा टेस्ट हो जाता है और मैं जब जब कड़ी पता डालती हूं पताने को मुझे छीटे हाने का काफी ढल लगा रहता है तो बस कड़ी पत्ते को थोड़ा से त्रड़क जाने मतलब तो इस तरीक से तड़का जरूर लगाए इससे नाश्ते में बहुत अच्छा टेस्ट हो जाता है तो तड़के को अच्छे से हम क्या कर रहे हैं दही के साथ मिक्स कर दे रहे हैं और इस तरीके से आप पांचे पीज नाश्ते की आदा गडुरी दही में लगवक बना के तय और इस तरीक से बेसन थोड़ा से चला जाएगा इसके अंदर तो फिर नाश्ता आपका बहुत जादा कुरकुरा हो जाएगा तो टेस्ट के अकोडिंग नमक डाल दे और अच्छे से मिक्स कर दे कोई भी जादा मसाले नहीं जाएंगे सुवा सुवा के टाइम इस नाश्त हाथि है कभी आपको घी में हेलती नाश्ते को बनाकर खाना चाहिए च्दिलाना जैए तह będzie है कविण के ब्रेड से बन रहा है और एक एक को लेह और अखिक ब्रेड को लेंगी और पेशन और दही तोड़ा सालेट पलेट दें और इसमें अच्छे से कोटिंग हो जाएं इतना इसको डिप कलें और वापत से इसमें तो पलतेंगे तो काफी अच्छे से सिख जाएगा तो एक दम टेश्टी धाई वाला ब्रेड आपका बनके तैयार होगा वैसे ब्रेड पकोड़े बना कितन नास्ते को जरूर बनाएं फटाफट वाला नास्ता है नहीं भी घर पे जमा तो मार्केट का लिया है और बनाएं इसको एक बार आप जरूर तो इस तरीके से दोनों साइट दबाते हुए सेख लें और एकदम कुरकुरा बना लें तो यहां पर अलटते पलटते हुए सेख अच्छे सेख गया है बेशन में कोई कच्छा पन नहीं पुले निकाल लेना है मतलब बना के तल लेना है और फिर गरम कर आप किसी के साथ किसी की लिए सर्फ करें तो उस अच्छी में उनने काफी ज़्यादा पसंद आएंगे या पिर कभी-कभी मेहान आ जाएना तो आप सुबा के टाइम आपनी बना के खाएं मिमानों के लिए सर्फ कर सकते हैं उम्हीद करोंगे दोस्तों आपको अच्छी लगयों की रेस्पी एक बार और बना ले रहें थोड़ा सगी डालेंगे और बस ब्रेड को डिप करते भी डालेंगे मीडियम साइस के ब्रेड लिए आप क्योंकि इदर इनको बना रही थी मैंने उसमें अध्रक चीनी वगेरा डाल थी खतकाली बन गई अपनी चाय सिंपल सी गरम गरम चाय पीजिए साथ में इसको खाई ये पड़ा ही टेस्टी लगा था मुझे तो सची में बहुत ज्यादा पसंद आया था आप भी बना एका करें कल फिर मिलेंगे बाई